बोध मतलब ज्ञान। इस कहानी को लिखने वाले मुंशी प्रेमचंद्र है। तो अब इसी के साथ शुरू करते हैं हमारी कहानी। हमारे पहले किरदार का नाम है पंडित चंद्रधर। पंडित चंद्रधर एक स्कूल में अध्यापक थे। नौकरी तो कर ली, पर सदा पछताया करते कि कहाँ आ फंसे। यदि कहीं और नौकरी करते तो अब तक हाथ में चार पैसे होते, आराम से जीवन व्यतीत करते। यहाँ तो महीने भर प्रतीक्षा करने के बाद कहीं पंद्रह रुपए देखने को मिलते, वे भी इधर आए उधर गायब। ना खाने का सुख, ना पहनने का आराम। पंडित जी के पड़ोस में दो महाशय और रहते थे। तो अब अन्य किरदारों के नाम क्या है? एक ठाकुर अतिबल सिंह, वह थाने में दरोगा थे। दूसरे बैजनाथ, वह तहसील में सिया हेनविस थे। सिया हेनविस कौन होते हैं? जो सरकारी खजाने का हिसाब किताब लिखने वाले कर्मचारी होते हैं, उन्हें सिया हेनविस कहा जाता है। दोनों आदमी के वेतन पंडित जी से कई अधिक ना थे, तब भी उनकी जिंदगी चैन और सुखमय थी। शाम को जब ड्यूटी से घर लौटते, बच्चे को पैसे और मिठाइयाँ देते। दोनों के पास नौकर चाकर भी थे। सारे मोहल्ले में उनका दबदबा था। घर आते जाते देखकर बनिया उठकर सलाम करते। चार पैसे की चीज़ एक पैसे में ले आते। मतलब अगर कोई चीज़ चार सौ रुपये का है तो वह उसे एक सौ रुपये में ले करके आते थे। और तो और लकड़ी ईंधन भी मुफ्त में मिल जाता। पंडित जी इनके ठाट बाट देखकर कुढ़ते और अपने भाग्य को कोसते। दोनों पंडित जी के घर कभी आटा, कभी दूध और कभी सब्जी भिजवा देते थे। पंडित जी को दोनों के लड़के को पढ़ाना पड़ता। कभी कभी वे पंडित जी से कुछ कह भी देते, पर पंडित जी मन मारकर रह जाते। उन्हीं के कारण कभी कभी दूध दही के दर्शन भी हो जाते थे। बेचारे क्या करते, अपमान के विष को अमृत समझकर पी जाते। इन परिस्थितियों से निकलने के दौरान पंडित जी ने प्रार्थना पत्र लिखे, अफसरों की खुशामद की, पर कुछ ना हुआ।
अंत में हार कर बैठ गए। इतना सब होने पर भी पंडित जी ठीक समय पर जाते, देर से घर आते, मन लगाकर पढ़ाते। इससे उनके अफसर लोग खुश थे। साल में कुछ इनाम दे देते और वेतन बढ़ाने का जब भी अवसर आता उनका विशेष ध्यान रखते कि वेतन बढ़ाना है, अच्छा ठीक है बढ़ जाएगा, थोड़ी देर बैठिए, लेकिन उनका वेतन ना बढ़ता। बस्ती के लोग पंडित जी से संतुष्ट थे। लड़कों की संख्या बढ़ गई थी और पाठशाला के लड़के भी उन पर जान देते थे। कोई उनके घर आकर पानी भर देता, कोई उनकी बकरी के लिए पत्ते तोड़ लाता। पंडित जी इसी को बहुत समझते थे। एक बार सावन के महीने में मुंशी बैजनाथ और ठाकुर अतिबल सिंह ने परिवार सहित अयोध्या के यात्रा की सलाह दी। पंडित जी को तो बोला गया कि चलने के लिए, लेकिन वह मना कर रहे थे। किंतु जब उन लोगों ने खर्चा देने का स्वीकार किया तो पंडित जी इनकार ना कर सके। बिल्लौर से रात को एक बजे गाड़ी छूटती थी। वे लोग खा पीकर स्टेशन पहुँचे। जिस समय गाड़ी आई चारों ओर भगदड़ मच गई। हजारों यात्री जा रहे थे। इस उतावलेपन में मुंशी जी पहले ही निकल गए थे। पंडित जी और ठाकुर साहब साथ थे। वे एक डब्बे में बैठे। जगह की बड़ी कमी थी, परंतु जिस डब्बे में ठाकुर साहब बैठना चाहते थे उसमें केवल चार यात्री थे। ठाकुर साहब ने डांट कर एक मुसाफिर को उठने के लिए कहा तो वह बोला, यह थाना नहीं है, जरा जुबान संभाल कर बात कीजिए। ठाकुर साहब ने पूछा, तुम कौन हो जी? मुसाफिर बोला, हम वही है जिन पर आपने जासूसी का आरोप लगाया था और जिनसे आप पच्चीस रुपए लेकर टले थे। मतलब आपने मुझसे पच्चीस रुपये मांगा तब मेरे केस को रफा दफा किया। इतने में दूसरा लेटा हुआ यात्री जोर से ठहाका मारकर हंसा और बोला, अरे दरोगा साहब, आप ही नीचे क्यों नहीं बैठ जाते? यह थाना थोड़ी ही है कि आपका राज में फर्क पड़ जाएगा। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मैंने तो तुम्हें देखा भी नहीं, ठाकुर साहब ने कहा। वह मुसाफिर बोला, आपने मेरी सूरत भले ना देखी हो पर आपके डंडे ने देखी है। इसी गांव के मेले में आपने मुझे बिना बात के दनादन डंडे लगाए थे। यह कहकर उसने पांव और भी फैला लिया। पंडित जी अब तक चुपचाप खड़े थे, डरते थे कि कहीं मारपीट ना हो जाए।
अवसर पाकर ठाकुर साहब को समझाया। जो ही तीसरा स्टेशन आया, ठाकुर साहब ने बाल बच्चों को वहाँ से निकाल कर दूसरे डब्बे में बैठाया। इधर दोनों मुसाफिर ने उनका सामान उठाकर ज़मीन पर फेंक दिया। जब ठाकुर साहब गाड़ी से उतरने लगे तो उनको ऐसा धक्का दिया कि बेचारे प्लेटफॉर्म पर ही गिर पड़े। वे कहने दौड़ते थे कि इंजन से सीटी दी। क्या करते, जाकर गाड़ी में बैठ गए। उधर मुंशी बैजनाथ के पास पैर फैलाने तक की जगह नहीं थी। उनकी तबीयत खराब हो गई। एक बार उल्टी हुई और पेट में मरोड़ पड़ने लगी। लखनऊ तक उन्होंने किसी तरह सहन किया। आगे चलकर मजबूर हो गए। ज्वार, पेट में दर्द, नसों में तनाव और दस्त होने लगे। वे एक स्टेशन उतर पड़े और प्लेटफॉर्म पर लेट गए। पत्नी घबराई, वह भी बच्चे को लेकर उतर पड़ी। सामान उतरा, परंतु जल्दी में ट्रक उतारना भूल गए। गाड़ी चल दी। दरोगा जी ने अपने मित्र की इस दशा को देखा तो वे भी उतर पड़े। स्टेशन मास्टर ने यह हाल देखा कि तो समझ गया कि हैजा हो गया है। हुक्म दिया कि रोगी को अभी बाहर ले जाओ। मजबूर होकर सब लोग मुंशी जी को एक पेड़ के नीचे उठा ले गए। उनकी पत्नी रोने लगी। हकीम डॉक्टर की तलाश हुई। पता लगा कि पास ही में एक छोटा सा अस्पताल है। उन लोगों की जान में जान आई। किसी से यह भी मालूम हुआ कि डॉक्टर साहब बिल्लौर के रहने वाले हैं, मतलब उनकी ही गाँव के रहने वाले। तो ढड़ास बढ़ा। दरोगा जी मुंशी जी को लेकर अस्पताल दौड़े। डॉक्टर का नाम था चोखेलाल। था तो कंपाउंडर, लेकिन लोग उसे आदर से डॉक्टर कहा करते थे। उन्हें देखकर मुंशी बैजनाथ धीरे से बोले, अरे ये तो बिल्लौर के ही हैं, भला सा नाम है, तहसील में आया जाया करते थे। क्यों महाशय, मुझे पहचानते हो ना? चोखेलाल ने जवाब दिया, जी हाँ, खूब पहचानता हूँ। जब मैं तहसील में लगान भरने जाता हूँ तो आप डांट कर अपना हक वसूल कर लेते हैं। ना दूँ तो शाम तक खड़े रहना पड़ता है। अब मेरी फीस के दस रुपये निकालिए और दवा लेकर चलते बनिए। दरोगा जी ने हैरानी से पूछा, दस रुपये? चोखेलाल ने कहा, जी हाँ, और यहाँ ठहरना तो दस रुपया रोज का लगेगा। दरोगा जी ने मुंशी बैजनाथ की पत्नी से रुपए मांगे। तब उन्हें ट्रंक की याद आई, वह तो गाड़ी में ही छूट गया। छाती पीट ली। दरोगा जी के पास भी अधिक रुपए ना थे। किसी तरह दस रुपये निकाल कर चोखेलाल को दिया, तब उन्होंने दवा दी। दिन भर की कुछ फायदा ना हुआ।
रात की दशा संभली। दूसरे दिन फिर दवा के लिए मुंशियान को एक गहना बाजार में बेचना पड़ गया। शाम तक मुंशी की हालत सुधरी, तब रात को सब गाड़ी में बैठे। अयोध्या पहुंचकर कहीं ठहरने की जगह ना मिली। एक साफ जगह देखकर बिस्तर बिछाए। इतनी ही में बूंद गिरने लगी, बिजली चमकने लगी, बच्चे रोने लगे, सब परेशान थे कि कहाँ जाए। अचानक एक मनुष्य नदी की तरफ से लालटेन ले आया था। पंडित जी ने पास जाकर पूछा, क्यों भाई साहब, यहाँ कहीं यात्रियों के रहने की जगह मिलेगी क्या? उसने पंडित जी को ध्यान से देखा, झुककर पैर छूते हुए बोला, गुरुजी प्रणाम, आपने पहचाना नहीं? मैं कृपा शंकर, आपका पुराना शिष्य। पंडित जी को याद आया, अब बोले, ओहो, तुम कृपा शंकर हो, तब तो तुम दुबले पतले लड़के थे, कोई आठ नौ साल के रहे होगे। कृपा शंकर ने विनम्रता से कहा, जी हाँ, मैंने वहाँ से आकर इंटर पास किया, अब यहीं सरकारी नौकरी में हूँ। गुरुजी, आप तो अच्छी तरह से है ना? मेरा सौभाग्य है कि आपके दर्शन हो गए। ठहरने की चिंता ना कीजिए, मेरे घर चलिए। पंडित जी ने मना करने की मुद्रा में कहा, नहीं, मेरे साथ दरोगा जी है, सियाया निवास साहब है और उनके बाल बच्चे भी हैं। कृपा शंकर झट से बोला, गुरुजी सबके साथ ले चलिए, मेरा मकान खाली पड़ा है, आराम से दो चार दिन ठहरिए, मेरा सौभाग्य है कि आपकी सेवा करने का अवसर मिला। कृपा शंकर ने कई कूली बुलाए, सामान उठवाए और सबको अपने मकान ले गया। साफ सुथरा घर था। नौकर ने झटपट चारपाई बिछा दी, घर में पूड़ियाँ तलने लगी। कृपा शंकर स्वयं हाथ बांधे सेवक की भांति दौड़ता रहा। उसकी सेवा में सबको मुग्ध कर दिया। फिर सब लोग खा पी कर सोए, किंतु पंडित चंद्रधर को नींद नहीं आई। पंडित जी ने आज शिक्षक का गौरव समझा। उन्हें आज इस पद का महत्व ज्ञात हुआ। वे लोग तीन दिनों तक अयोध्या में रहे, किसी बात का कष्ट न हुआ। कृपा शंकर ने स्वयं उनके साथ जाकर प्रत्येक धाम के दर्शन करवाए। तीसरे दिन सब चलने लगे तो कृपा शंकर स्टेशन तक पहुंचाने आया। गाड़ी ने सीटी दी तो उन उसने सजल नेत्रों से, मतलब आंसू भरे आंखों से पंडित जी के चरण छुए और कहा, इस सेवा को याद करते रहिएगा। पंडित जी जब घर पहुंचे तो उनका स्वभाव में परिवर्तन हो चुका था। उन्होंने फिर कभी भी किसी दूसरे विभाग में जाने की चेष्टा ना की।